कि जिस प्रदेश के आप पिछले 15-16 साल से आप मुख्यमंत्री हैं पांच-पांच बार आपने मुख्यमंत्री पत की आपने शबत ली हो और आज आपको लग रहा है कि वो समाज इतना बिगड़ा हुआ है कि इसको सुधारने जाने के आपको जुरत है मतलब ये गजब सोच है मुख्यमंत्री की कौन उनका एडवाइजर है भगवान जाने समाज सुधाने पे निकले हुए है तो समाज अगर बिगड़ा तो कौन जिम्मेदार है भई या फिर आप ही ना जिम्मेदार हुए कि हाल को बरबाद करने में सबसे जादा योगदान लोग जनसक्ति पार्टी राम विलास के राष्ट्री अध्यक्ष और जमुई के सांसे चेराख पास्वान आज जमुई में हैं जमुई पहुचते ही उन्होंने बिहार सरकार और नितिश कुमार पर जबरदस थमला बोला है क्या कुछ कह रहे हैं आप भी देखिए मुख्यमंदरी नितिश कुमार जी जितने उतावले हैं विपक्ष के साथ जाने के लिए ये चीज़ जादा प्रमुक्ता से दिख रही है एक के बाद एक इन्होंने ऐसे विशे को इन्होंने चुना जहां पे इनके गड़बंधन के साथी भारतिय जन्ता पार्टी का रु नाम आये थे ग्यारत तारी को मैंने प्रेसफारता की थी और उसी दिन मैंने इस बात को कह दिया था कि बहुत जल्द ये कोई ना कोई भाना डूनेंगे और अपने आपको भारती जन्ता पार्टी से अलग करेंगे क्योंकि अब इनकी महत्वकांचा प्रधान मंत्री बनने तो अब ये चाहते हैं कि विपक्ष के सामने किसी भी तरीके से अपना भाव उचा करें ताकि तमाम विपक्षी दल इनको अपना नेता माने और दोजाजाज़ाश के जो लोगसभा के चुनाओं होने हैं उस चुनाओं में ये प्रधान मंत्री पत के ये दावेदार बनकर ये सामने आएं इसीलिए अब ये तमाम ऐसे विशे उठा रहे हैं इन्होंने पेगासस पेजांज की बात उठाई जहां पर भारती जंदा पार्टी पार्टी का और केंद्र सरकार का रुक्स पच्ट है अब इनकी सोच बस यही है कि कि किसी भी तरीके से महागडबंदन य पत के दावेदार बंद के मौझूद है। नहीं पे इतनी बधाल सिती है इनकी योजनाओं की जो धरातल पर नहीं उतरती। खाद को लेकर भाई किसान आज जहां एक तरफ दूसरे कारणों से आंदोलन कर रहे हैं वहीं बिहार में खाद को लेकर आप देख लिए कितनी समस्या है। कहीं पे बता दीजे खाद किसानों को मिल रही हो। काला बजारी हो रही है उसकी अलग। ओने पौने दाम पर खाद किसानों को लेने पे मजबूर किया जा रहा है वो अलग। तो इन तमाम चीजों पर राज्य सरकार और किसी प्रधान प्रदेश है भाईया हमारा। बिहार में अगर इस तरीके की किसानों को समस्या होगी सिचाई की समस्या होगी तो कौन सी ऐसी नीती है जिसकी वज़े से हमारा प्रदेश आगे बढ़ रहा है तो मुक्य मंतरी नितीश कुमार जी के साथ चिराग पासवान का साथ आना असंबव है और यह असंबव वह व समाज सुधार यह पर निकले थे नितीश कमार क्या लगता है कि समाज बिग्रा हुआ है कि जिस प्रदेश के आप पिछले 15-16 साल से आप मुक्य मंतरी हैं पांच-पांच बार आपने मुक्य मंतरी पद की आपने शपत ली हो और आज आपको लग रहे हैं कि हो समाज इतना बिग्रा हुआ है कि इसको सुधारने जाने कि आपको जुरत है मतलब यह गजब सोच है मुक्य मंतरी की कौन उनका एडवाइजर है भगवान जाने समाज सुधारने पे निकले हुए हैं तो समाज अगर बिग्रा तो कौन जिम्मेदार है भईया फिर आप ही ना जिम्मेद हुए क्लास में अगर बच्चे पढ़ाई नहीं करते हैं तो हेड्मास्टर टीचर ना जिम्मेदार होता है कि भईया क्यों तो आज आप बिहारियों को आप बोल रहे हैं कि उनको सुधारने की सुरत है जिस समाज को आपने बाटने में कोई कसर नहीं छोड़ी आज उस समा कि मंतरी के तौर पर आपका कारेकाल कितना कितना बुरा रहा है कि आज आपको समाज को सुधार निकले जाना पड़ रहा है कि यूपी चुनाओं का संधनाद हो चुका है डेट का इनॉंस्मेंट हो जगा लोचपा क्या करेगी नहीं हम लोग उत्तर प्रदेश में लड़ेंगे उत्तर प्रदेश और उत्राखंड की मुझे लगता है बहुत जल्द पहली सूची भी हम लोग इसी हफ्ते तक हम लोग रिलीस भी करते हैं में अभी बिहार का जो संसदिय बोर्ड है वो इस पर बैठेक कर रहा है और बहुत जल्द मुझे लगता है संसदिय बोर्ड के अध्यक शुलास पांडे जी के द्वारा इसकी अपचारी घोशना कर दी जाए शराबंदी कानून जिस तरह से विहार में चलना जिन निकीज कमार हाय तोबा मचाय हुए है हाय तोबा से उनको अब शराबंदी दिखता है भई प्रदेश में कोई ना आ है जिसको शराब पीनी है भई जो पलायन करके बाहर गए हुए पहले उनको तो वापस लाने क्या विवस्ता कीजे शराबंदी शराबंदी खाद यहां पर मिल नहीं रही है आपको शराबंदी के लावा कुछ दिखता नहीं है यहां पर डॉक्टर्स के पास लोग जा रहे हैं तो अपनी आँक का इलाज कराने मुतिया बिन के लिए जाने तो अपनी आँक निकलवा के आ आपको शराबंदी दिखता हूँ शराबंदी पे भी जो जैडिली शराब पीने से जो लोग मर रहे हैं उसकी चिंता इनको कहीं नहीं हो रही है एक बार किसी पीड़ित मृतक परिवार के हाँ यह जाना जिन्हों ने जरूरी नहीं समझा तो शराबंदी का सिर्भ हुआ है सफली इनसे होना नहीं की अस पहनना जरूरी है भीड़ भर्में जाएं तो दोगस की दूरी रखें हम लोग भी पूरी तरीके से प्रियास करते हैं कि हम लोग इसका पालन करें बट ऐसे संकट की घरी में छेत्र में प्रदेश में रहना भी जरूरी है आज मैं जिला प्रवदे उससे अच्छा है कि पहले ही सारी तैयारी कर लिजा उसी क्रम में आज में हाँ पर आया है।